नमस्कार दोस्तो स्वागत करता हूँ आपके अपने यूट्यूब चैनल में दोस्तो आज इस वीडियो में आपको बताने जा रहा हूँ इंकम टैक्स रिटन टीडियस रिफंड स्टेटस के बारे में दोस्तो अगर आपने आई टी आर फाइल कर दिया है लेकिन अब तक आपका टीडियस रिफंड नहीं आया है तो आप यह काम कीजिए ऐसा काम करते ही आप ओनलाइन सिर्फ सिंगल किलिक में अपनी स्टेटस को जान सकते हैं और इतना ही नहीं आपका रिफंड तुरंत आपके खाते में आ सकता है निविदन करता हूँ अगर आप चैनल पर नए है तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए और घंटी का बटन दबा कर आल नोडिफिकेशन पर जरूर किलिक कीजिए ताकि फाइनेंस से जुड़ी होई सारे जानकारी आपको यहीं पर मिल जाए दोस्तों विडियो को शुरू करते हैं आईटियार फाइल करने के 15 से 20 दिन के अंदर आम तोर पर टीडियस रिफंड मिल जाता है लेकिन कुछ मामलों में ऐसा नहीं होता है आज हम आपको बता रहें कैसे ट्रिक जिससे आप टीडियस रिफंड का स्टेटस बड़े आसानी से देख सकते हैं दोस्तों अब मैं आपको बताने जा रहा हूं फाइनेंसिल यर 2021-22 के लिए अधिकतर लोग इंकम टेक्सिटन फाइल कर चुके हैं इंकम टेक्सिटन फाइल करने की लास्ट डेट 31 जुलाई 2022 रखी गई थी आईट्यार न भरने पर लगने वाले भायरी जुर्माने की वज़ा से इस बार बड़ी संख्य में लोगों ने आईट्यार फाइल किया है आईट्यार फाइल करने के दोरान अलग-अलग लोगों का TDS return भी बनता है जो ITR फाइल करने के 15 से 20 दिन के अंदर आम तोर पर मिल जाता है लेकिन कुस मामलों में ऐसा नहीं होता है और refund लटका रहता है आज हम आपको बता रहे हैं कि आखिर आप कैसे चेक कर सकते हैं आपके TDS refund का status यानि कि आपके खाते में पैसा आया है या नहीं इ हाते में पैसा कब और कैसे आएगा बेसक आपने अपना ITR किसी CA या CS के द्वारा भरबाया हो लेकिन उस ITR के बाद मिलने वाले TDS refund के status को आप खुद भी चेक कर सकते हैं इसे जानने का तरीका भी बेहत आसान है आज हम आपको बताएंगे online अपने TDS स्टेक को कैसे चेक कर पहले आपको अपने computer पर mobile पर या laptop या tablet पर income tax की website www.incometax.gov.in website पर जाना होगा दूसरा इस्टेफ है अब आप से login करने के लिए कहा जाएगा आपको अपना पैन नमबर या अधार नमबर को user ID की जगह दर्ज करना होगा इसके बाद आपको capture code डॉल कर login करना होगा उसके बा का demand status नजर आएगा दोस्तों आपको refund या demand status पर click करना है इसके बाद आपके सामने assessment यह refund फेल होने का कारण और payment mode की जानकारी दिखेगी अगला step है अब आपके सामने आपके refund का status बिल्कुल साफ चो तौर से जलकता हुआ दिखेगा दोस्तों उमीद करता हूँ आपका ITR य सकते हैं उसके बावत में complete जानकारी आपको दे सकता हूँ या जितना मेरी से मदद हो सकता है मैं आपको उस notice का जबाब देने का कोशिश कर सकता हूँ दोस्तों दूसरा जो इस्ते पर बहुत आसान और बहुत अच्छा है तिस स्टेटेस को भी आप जरूर देखे अगर आ आपको टि आइन टिन डाट एनसडेल डाट कॉम स्लैस ओल्टी एस लैस रिफंड स्टैटस पर विजिट करना होगा हला कि दोस्तों घबराइए मत इन दोनों वेबसाइटों का लिंक में डिस्किप्शन में दे देता हूँ इसके बाद आप स्क्रीन पर नजर आने वाले ब करते ही आपको टीडियस रिफंड का स्टैटस तुरंत स्क्रीन पर पता चल जाएगा निवेदर करता हूँ अगर इस जानकारी अच्छी लगी हो या इस जानकारी से आप संतुष्ट है तो मेरी इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब पर लिजिए और वीडियो अच्छी लग करते हैं